Hello guys, welcome to our channel Flamebeast. Guys आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप लोग कैसे xampp सर्वर की यूज़ करके आप लोग साइट बिल्ड आउट कर सकते हो, आप लोग कैसे विदाउट इंटरनेट यूज़ करके आप लोग आप लोग की साइट को कस्टमाइज़ कर सकते हो, कैसे वर्डप्रेस इंस्टॉल कर सकते हो, कैसे प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हो और सारी की सारी चीज़ें उसके अंदर आप लोग कर सकते हो। बेसिकली आप लोग को एक सर्वर दिया जाएगा जिस सर्वर के अंदर आप लोग जो भी चीज़ करना चाहो बेसिकली कर सकते हो और उसकी जो लाइव देखना चाहो भी आप लोग देख सकते हो। गाइस देखो, अगर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन लोगों के पास स्पीड इंटरनेट नहीं है, बहुत सारे ऐसे गांव हैं जिन लोगों के पास इंटरनेट वगैरह अच्छी इंटरनेट वगैरह नहीं है, तो वो लोग ये जो मेथड को यूज़ करेंगे तो उन लोगों को डेफिनेटली हेल्प होगा कि उन लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट वो लोग क्या कर सकते हैं ना, वेबसाइट बिल्ड आउट कर सकते हैं और जब भी अच्छी इंटरनेट उन लोगों को मिले वो अपलोड कर सकते हैं होस्टिंग के अंदर। तो ये बहुत अच्छी मेथड रहेगी कि आप लोग आप लोग की साइट को बिल्ड करो ऑफलाइन और उसे एकदम बिल्ड करने के बाद एकदम कंप्लीट प्रोसेस करने के बाद आप उसे ऑनलाइन कर सकते हो। गाइस कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर आप लोग को मिलेगी और इस xampp सर्वर कैसे इंस्टॉल करोगी, कैसे उसे सारी की सारी जो कस्टमाइज होना उसके बारे में मैं कंप्लीट आप लोग को वीडियो दे चुकी हूँ। वो वीडियो नहीं देखी तो जाके चेकआउट कर सकते हो। आप लोग को डिस्क्रिप्शन के अंदर भी उसका लिंक मिल जाएगी और आई बटन में वीडियो भी आप लोग को मिल जाएगी, तो वो वीडियो पहले देख सकते हो। और ये वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताऊंगा कि कैसे इंस्टॉल वगैरह सारी की सारी प्रोसेस कर सकते हो उसके अंदर। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करी है तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर देना, क्योंकि हम लोग आपके लिए हर दिन एक इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल कंटेंट लेके आते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, हम लोगों ने पिछले वीडियो के अंदर आप लोग को बताया था कि आप लोग कैसे xampp सर्वर को यूज़ करके आप लोग आप लोग की साइट को बिल्डअप कर सकते हो। बेसिकली ये जो है ना xampp सर्वर की पैनल है, उसके अंदर आप लोग को ये जो दो बटन देखने को मिलेगी जो कि अपाचे और माई एसक्यूएल, उसे ऑन करना पड़ेगा। अगर उसे नहीं ऑन करोगी तो आप लोग की जो एक्सेस नहीं कर पाओगे बेसिकली। तो सिंपल उसे पहले ऑन करना पड़ेगा। देखो बेसिकली मैं आप लोग को डेमो के लिए बता देता हूँ, तो पहले मैं उसे स्टॉप कर लेता हूँ और यहाँ पे हमारा जो एक साइट है लोकल होस्ट लाइव डेमो करके हमारे पास एक आ, एक डेमो साइट है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो this site can't be reach आप लोग को देखने को मिलेगी। बट यहाँ पे अगर हम लोग उसे स्टार्ट कर देते हैं ना, जो कि अपाचे और माई एसक्यूएल को, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा जो वेबसाइट है वो यहाँ पे ओपन होके आ चुकी है। तो बेसिकली ये लोकल सर्वर के अंदर काम करते हैं, आप लोग को कोई भी इंटरनेट वगैरह की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो सिंपल आपको xampp सर्वर इंस्टॉल करना पड़ेगा आपकी पीसी के अंदर।
और आप फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी सारी की सारी काम कर सकते हो बेसिकली। तो ध्यान देना पड़ेगा, आप लोग जो भी काम करो लोकल सर्वर के अंदर तो आप लोग को पहले xampp सर्वर को ऑन करना पड़ेगा, उसके बाद आप लोग जो भी काम करना चाहो बेसिकली कर सकते हो। तो उसे मैं मिनिमाइज करता हूँ अभी। तो देखो आप लोग को सिंपल चीज़ करना पड़ेगा, पहले आप लोग इंस्टॉल प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद ना आप लोग को जाना पड़ेगा आप लोग की जो सी पैनल के अंदर। ओके, तो देखो जैसे ही सी पैनल के अंदर जाओगे तो वहाँ पे आप लोग xampp सर्वर की एक फाइल होगी, उसके ऊपर क्लिक करो और जैसे ही क्लिक करोगे ना तो ये जो सारी की सारी चीज़ें आप लोग को देखने को मिलेगी, सारी की सारी फाइल्स आप लोग को देखने को मिलेगी। बट यहाँ पे आप लोग को जो देखने को मिलेगी टी एच टी डॉक आप लोग को देखने को मिलेगी ना, तो सिंपल उसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना पड़ेगा। तो डबल क्लिक करोगे तो आप लोग के सामने ये जो डाटाबेस वगैरह आ जाएगी। देखो तो सिंपल यहाँ पे आप लोग को एक नया फोल्डर बनाना पड़ेगा, नया फाइल क्रिएट करना पड़ेगा। ओके, देखो हम लोगों ने ऑलरेडी लाइव डेमो करके एक साइट ओपन करके रखा हुआ है और उसके अंदर हम लोग कस्टमाइज़ करेंगे, जो कि मैंने आप लोग को पिछले वीडियो के अंदर बताया था। और ब्लॉगिंग बूडी के नाम से हम लोगों ने एक फाइल ओपन करके रखा हुआ है, जिसके अंदर हम लोगों ने बहुत सारे फाइल वगैरह इंस्टॉल करके रखा हुआ है, जिस जिसको यूज़ करके हम लोग ने हमारी साइट को बिल्डअप करेंगे। तो अभी हम लोग क्या करेंगे ना, हम लोग एक यहाँ पे राइट क्लिक करके एक न्यू फोल्डर ओपन करेंगे, जो कि हम लोग की जो फोल्डर होगी एफिलेट करके हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं, नेम ऐड करते हैं। ओके, उसके अंदर हम लोग अभी वर्डप्रेस को ऐड करेंगे और सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग अभी ऐड करेंगे। तो सिंपल आप लोग को जैसे ही एफिलेट फोल्डर आप लोगों ने क्रिएट करी है, उसके बाद आप लोग को जाना पड़ेगा अपने जो भी ब्राउज़र आप लोग यूज़ करते हो उसके अंदर आप लोग जाओ और यहाँ पे आप लोग सिंपल सर्च करो local host slash P H P my admin. तो ये जो आप लोग देख सकते हो, ये लिंक आप लोग को सर्च करना पड़ेगा, local host slash P H P my admin को आप लोग सर्च करना पड़ेगा। तो जैसे ही सर्च करोगी तो आपके सामने ये जो पेज है ना ओपन होके आ जाएगा। तो सिंपल प्रोसेस, इसका प्रोसेस भी मैंने उस वीडियो के अंदर बताया था। और कुछ भी प्रॉब्लम वगैरह आती है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका भी रिप्लाई दूंगा। और अगर कुछ भी प्रॉब्लम आती है ना उसके रिगार्डिंग, उसके बारे में मैं एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा आपके लिए। ओके, तो जैसे ही ओपन करोगी तो देखो ये जो सर्वर है ना ये ऑन है, इसीलिए ये ओपन हो रहा है। अगर ये ऑन नहीं होगा तो ये ओपन नहीं हो रहा, ये आप लोग को ध्यान देना पड़ेगा। ओके, तो जैसे ही यहाँ पे आ जाओगे ना सर, सिंपल यहाँ पे आप लोग को न्यू फोल्डर देखने को मिलेगी। सिंपल यहाँ पे न्यू के ऊपर क्लिक करो। जैसे ही न्यू के ऊपर क्लिक करोगी, आप लोगों ने अभी अभी जो नेम ऐड, ऐड करा था ना, जो कि है एफिलिएट करके, उससे आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नहीं तो आप लोग जो भी नाम ऐड करना चाहो वो भी ऐड कर सकते हो। ओके, तो देखो आप लोग बिगनर अभी हो तो आप लोग ये जो नेम है ना उसे आप लोग ऐड करो, आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके, तो सिंपल यहाँ पे हम लोग चलते हैं डाटाबेस के अंदर, हम लोग अभी ऐड करेंगे।
हम लोगों ने यहाँ पे ऐड करा, जो कि यहाँ पे भी हम लोगों ने एफिलिएट ऐड करा था और यहाँ पे भी हम लोगों ने एफिलिएट ऐड करा। तो उसके बाद आप लोग को और भी कुछ बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। सिंपली यहाँ पे आप लोग क्रिएट के ऊपर क्लिक करो। जैसे क्रिएट के ऊपर क्लिक करोगे आप लोग की जो डाटाबेस वो क्रिएट हो जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आप लोग की जो डाटाबेस क्रिएट ऑलरेडी हो चुकी है। तो सिंपल अभी क्या करोगे ना, अभी आप लोग यहाँ पे आओगे और एफिलिएट के ऊपर क्लिक करोगे। देखो यहाँ पे आप लोग की एम्प्टी फाइल देखने को मिलेगी बेसिकली। गाइस आप लोग को आना पड़ेगा WordPress dot O R G के अंदर। तो जैसे ही WordPress dot O R G के अंदर आओगे ना तो आप लोग को सिंपल देखने को मिलेगी गेट वर्डप्रेस। तो सिंपल उसके ऊपर क्लिक करोगे तो जैसे ही वर्डप्रेस के ऊपर क्लिक करोगी तो आपको उसकी जो वर्डप्रेस की जो फाइल है ना, लेटेस्ट वर्जन आप लोग को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ पर डाउनलोड वर्डप्रेस 5.6 आप लोग को देखने को मिलेगी, उसके ऊपर क्लिक करो। तो जैसे ही क्लिक करोगे आप लोग की जो साइट, आप लोग की जो वर्डप्रेस है वो डाउनलोड होने लगेगी। तो सिंपल डाउनलोड होने के बाद ना आप लोग आप लोग की जो वर्डप्रेस को एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो जैसे ही एक्सट्रैक्ट करोगे आपके सामने ये जो वर्डप्रेस ओपन एक्सट्रैक्ट होके आ जाएगी। तो सिंपल आप लोग को ये अपलोड करना पड़ेगा आप लोग की जो साइट के अंदर। तो एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप लोग को यहाँ पे ये फाइल को लाके यहाँ पे एफिलिएट के अंदर आप लोग को ओपन करना पड़ेगा और पेस्ट करना पड़ेगा। ओके, तो सिंपली मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ और देखो यहाँ पे आप लोग को कुछ भी देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने कुछ भी ऐड नहीं करी है। तो अभी आप लोग को क्या करना पड़ेगा, ये जो एक्सट्रैक्ट करी हुई है ना आप लोगों ने वर्डप्रेस को, सिंपल उसे ड्रैग और ड्रॉप यहाँ पे कर सकते हो, जो कि कॉपी पेस्ट आप लोग को करना पड़ेगा। तो करने के बाद ना आप लोग को इसके अंदर जो भी जितनी भी फाइल्स है ना उसे पहले कॉपी कर लो। ओके, सारी की सारी फाइल्स को यहाँ पे आप लोग को कॉपी कर देना पड़ेगा और बैक आना पड़ेगा। और जैसे ही बैक आओगी यहाँ पे आप लोग को इस फाइल को पेस्ट करना पड़ेगा। जो भी जितने भी फाइल आप लोगों ने सर्च करा था, मतलब जितनी भी फाइल उसके अंदर था ना, यहाँ पे आप लोग को पेस्ट कर देना पड़ेगा बस। उसके बाद आप लोग सारी की सारी चीज़ें कर सकते हो इसके अंदर। तो जैसे ही पेस्ट करोगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारी जो सारी की सारी फाइल्स वगैरह यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। और यहाँ पे जो बाकी की जो रह गया ना वर्डप्रेस डॉट फाइव पॉइंट सिक्स की जो फाइल रह गया ना, उसे सिंपल आप डिलीट भी कर सकते हो। इसका कोई भी कोई ज़रूरत अभी आप लोग को बिल्कुल भी नहीं है। ओके, तो ये भी डिलीट हो चुकी है। तो अभी आप लोग को क्या करना पड़ेगा, सिंपल बैक चला जाना पड़ेगा और यहाँ पे देख सकते हो एफिलेट जो हम लोगों ने अभी क्रिएट करा था उसके अंदर आप लोग को देखने को मिल जाता था ये जो वर्डप्रेस। ओके, तो जो अभी आप लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगी एक फोल्डर देखने को मिलेगी जो कि है W P config simple dot P H P. इसको क्या करना पड़ेगा, आप लोग को राइट क्लिक करना पड़ेगा और जैसे ही राइट क्लिक करोगे यहाँ पे रीनेम के ऑप्शन देखने को मिलेगी। सिंपल ये जो सिम आप लोग को ये जो सिंपल की देखने को मिलेगी ना, आप लोग को इसे डिलीट करना पड़ेगा। तो जैसे ही डिलीट करोगी बस उसे सेव कर दो और कुछ नहीं करना पड़ेगा आपको। और उसके बाद उसके ऊपर राइट क्लिक करो और यहाँ पे आप लोग ओपन विथ ओपन करो। ओके, तो जैसे ही ओपन करोगे आप लोग के सामने उसका जो सारी की सारी कोडिंग वगैरह आप लोग को देखने को मिलेगी। यहीं से आप लोग आप लोग की जो वर्डप्रेस की जो इंस्टॉलिंग प्रोसेस स्टार्ट करोगे। ओके, देखो यहाँ पे कोडिंग की कुछ भी करना नहीं पड़ेगा, जो भी जितना भी मैं बता रहा हूँ उसको सिंपल आपको चेंज करना पड़ेगा और कुछ नहीं। ओके, बस सिंपली यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगी डाटाबेस नेम हियर। तो अभी आप लोग को क्या करना पड़ेगा, जो कि हम लोगों ने ऐड करा था, नेम ऐड करा था, फाइल की नेम ऐड करा था, जो कि है एफिलेट करके ऐड करा था, उसे आप लोग को रखना पड़ेगा। और यहाँ पे यूजर को आप लोगों ने रूट ऐड करना पड़ेगा। और यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगी जो डाटाबेस पासवर्ड ना, उसे आप लोग को ये जो डाटाबेस पासवर्ड को हटा देना पड़ेगा, बस ऐसे ही रखना पड़ेगा आप लोग को। ओके, उसके बाद सेव करो। सेव करने के बाद यहाँ पे उसे मिनिमाइज कर सकते हो, नहीं तो कट भी कर सकते हो। और उसके बाद चेक करो कि आपकी जो सी पैनल की, आपकी जो पैनल की एग्जाम पैनल की यहाँ पे माई एस क्यू और अपाची ऑन है या नहीं। ओके, तो अभी आप लोग को ब्राउज़र के अंदर जाना पड़ेगा और यहाँ पे आप लोग को सर्च करना पड़ेगा लोकल होस्ट। और अभी आप लोग स्लैश के बाद लिखोगे क्या, जो कि हम लोगों ने फाइल के नेम ऐड करा था, उसे मैंने सिलेक्ट करा और एंटर करा। तो अभी आप लोग देख सकते हो हमारे सामने वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन की प्रोसेस आ चुकी है। आप लोग उसे मैनुअली मैनुअली करूँगी, जो कि आप लोग को देखने को मिल जाता था, जो कि आप अगर आप लोग खरीदते हो ना, होस्टिंग वगैरह खरीदते हो ना, उसके अंदर आप लोग को डायरेक्टली देखने को मिल जाता था। बट यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो, बेसिकली यहाँ पे आप लोग मैनुअली सारी की सारी कस्टमाइज़ कर सकते हो। तो सिंपली यहाँ पे आप लोग की जो लैंग्वेज होगा उससे सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इंग्लिश यहाँ पे सिलेक्ट हो चुकी है और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। अभी आप लोग आप लोग की जो साइट की नेम यहाँ पे ऐड कर सकते हो, जैसे कि एफिलेट एफिलेट साइट, ओके। और यूज़र नेम यहाँ पे एडमिन रखो, नहीं तो एफिलेट मैंने ऐड कर दिया। और पासवर्ड आपके हिसाब से जो भी पासवर्ड रखना चाहो बेसिकली रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे देख सकते हो मैं एक पासवर्ड, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर चुकी हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ईमेल आईडी को यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा। तो सिंपल मैंने ईमेल आईडी को फिलअप कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो इंस्टॉल वर्डप्रेस के ऊपर आप लोग को सिंपल क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे ही क्लिक करोगी आप लोग की जो वर्डप्रेस है वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होने लगेगी। अभी आप देख सकते हो हमारा जो वर्डप्रेस साइट था ऑलरेडी वो सक्सेस हो चुकी है, इंस्टॉल हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और अभी आप लोग लॉगिन उसके अंदर कर सकते हो बेसिकली। और ये आ गया हमारा आईडी और पासवर्ड, और हम लोगों ने लॉगिन अभी करते हैं।
ये रह गया आप लोग की जो डैशबोर्ड, उसके अंदर आप लोग सारी की सारी चीज़ें कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट कोई भी बिना खर्च करे आप लोग सारी की सारी चीज़ें कर सकते हो। देखो यहाँ पे बेसिकली आप लोग को पोस्ट मीडियम जो भी चीज़ें वो था वर्डप्रेस के अंदर यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाएगी। ये भी एक वर्डप्रेस साइट बन चुकी है और यहाँ पे आप लोग सिंपल जो कि है ये ऑफलाइन आप लोग वर्क कर सकते हो, आप लोग जो लोकल होस्ट के अंदर वर्क कर सकते हो। वो वो जो आप लोगों ने होस्टिंग वगैरह बाय कर रहे होगे ना उसके अंदर आप लोग ऑनलाइन सारी की सारी चीज़ें कर सकते हो। और ये जो आप लोगों ने लोकल होस्ट के अंदर सारी की सारी चीज़ें करोगे ना, सारी की कस्टमाइज़ करोगे ना, तब जब कंप्लीट हो जाएगी ना तो आप लोग उसे लाइव भी कर सकते हो। तो कैसे लाइव करोगी उसके बारे में भी हम लोग बताएंगे आप लोग को, कैसे आप लोग उसे लाइव भी कर सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पे आप लोग को क्या करना पड़ेगा, अभी के लिए हमारा जो साइट है कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी आप लोग को। तो अभी आप लोग को आप लोग की थीम इंस्टॉल करना पड़ेगा, आप लोग की जो प्लगइन वगैरह इंस्टॉल करोगी तो आप लोग की जो साइट अच्छी देखने को मिलेगी। ओके, तो अभी आप लोग को क्या करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा उस फोल्डर के अंदर और यहाँ पे एफिलिएट देखने को मिलेगी, उसके ऊपर क्लिक करो। उसके बाद यहाँ पे डब्ल्यू पी एडमिन, यहाँ पे डब्ल्यू पी कंटेंट के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पे प्लगइन और थीम की सेक्शन देखने को मिलेगी। सिंपल यहाँ पे थीम के ऊपर क्लिक करो। यहाँ पे आप लोग को दो तीन थीम देखने को मिलेगी, चाहे तो उसे आप लोग यहीं से डिलीट भी कर सकते हो बेसिकली। ओके, और उसके बाद आप लोग की जो थीम वगैरह है जो कि मैंने आप लोग को बताया था जनरेट फ्रेश थीम के बारे में, वो प्रीमियम थीम को यहाँ पे आप लोग लाके पेस्ट कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे मैंने लाके उसे पेस्ट करा और उसके बाद यहाँ पे जो प्लगइन के सेक्शन के अंदर उसकी जो जनरेट फ्रेश की जो प्रीमियम प्लगइन है उसे आप लोग लाके ऐड कर दोगे। ओके, बस हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आप लोग के पास एक पोस्ट है जो कि हेलो करके, यहाँ पे आप लोग चाहो तो उसे भी डिलीट कर सकते हो। ओके, सारी की सारी चीज़ें करने के बाद आप लोग जाओगे आप लोग की जो डैशबोर्ड के अंदर उसे रिफ्रेश करोगे और देखोगे कि ये आप लोग की जो प्लगइन वगैरह ऐड हुई है या नहीं। या सिंपली यहाँ पे इंस्टॉल प्लगइन के ऊपर क्लिक करोगे तो आप लोग की यहाँ पे देख सकते हो जो कि जीपी प्रीमियम यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगी। सिंपली उसे एक्टिव करो और आप लोग को थीम को भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जनरेट फ्रेश को यहाँ पे एक्टिव के ऊपर क्लिक करो, जनरेट फ्रेश आप लोग की जो एक्टिव हो जाएगी सिंपल। और अभी आप लोग ये जो साइट दिख रहा था ना आप लोग को, उसके ऊपर रिफ्रेश में करता हूँ। अभी आप लोग देख सकते हो आप लोग की जनरेट फ्रेश साइट यहाँ पे ओपन होके आ चुकी है और यहाँ पे देख सकते हो ये प्रीमियम वर्जन है, आप लोग चाहो तो यहाँ पे कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसके अंदर हम लोग साइट वगैरह बिल्ड करेंगे, साइट को कस्टमाइज़ करेंगे, जो भी प्लगइन्स वगैरह चाहिए। देखो यहाँ पे आप लोग को हम लोग एफिलिएट मार्केटिंग करेंगे, तो इसीलिए अभी हम लोग क्या करेंगे ना, वो जो ई कॉमर्स प्लगइन वगैरह हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि हम लोग को एफिलिएट मार्केटिंग करना चाहिए। हम लोग वहाँ पे एफिलिएट स्टोर नहीं करेंगे, क्योंकि हम लोग अगर एफिलिएट मार्केटिंग करेंगे उसके अंदर पोस्ट वगैरह लिख के हमारी पोस्ट को रैंक करेंगे, जो कि हम लोग को डबल फ़ायदा मिलेगी। जैसे कि हम लोग हमारी जो साइट को एडसेंस के साथ भी कनेक्ट कर पाएंगे। अगर आप लोग स्टोर बना दोगे ना, उसके अंदर आप लोग को एडसेंस की अप्रूवल नहीं मिलेगी। ओके, और यहाँ पे हम लोग जो साइट क्रिएट करेंगे, पोस्ट वगैरह लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे हम लोग लिंक वगैरह कैसे ऐड करेंगे, कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को इस।